हेलो एवरीवन, तो जैसे कि मैंने आज आप लोगों से बोला था कि आज से आप लोगों की जीके और इंग्लिश की क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। GK+Science का आपको एक प्रैक्टिस सेट मिलेगा, प्लस इंग्लिश का आपको डेली प्रैक्टिस सेट मिलेगा। तो इंग्लिश का तो अनु सर ने आपको दे दिया है प्रैक्टिस सेट, अब आती है मेरी बारी। मैं आप लोगों को इस वीडियो में ट्वेंटी क्वेश्चंस कराऊंगा, GK+Science दोनों रहेगा। इस, अगर हम रेगुलरली इसको तीन महीने छोड़ो, हम एक महीने पहले करो, एक महीने ही कर लेंगे, उसके बाद अपना आप देखना कि स्कोर कितना आपका इंप्रूव होगा और आपका कितना नॉलेज डेवलप होगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम गंवाए। और मेक श्योर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, नहीं तो काफ़ी लोगों को नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम रहता है, तो सब्सक्राइब करके आपको नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना पड़ेगा। और इन लेक्चर का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल पर जाना पड़ेगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। परमार एयरफोर्स करके आप टेलीग्राम पर सर्च करोगे तो वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, तेईस जुलाई 2021 को टोक्यो ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजावाहक कौन थे? Who was the flag bearer of India at the opening ceremony of Tokyo Olympics on 23 July 2021? तो इंडिया की तरफ से कौन थे? Mary Kom, Manpreet Singh, Deepika Kumari, Manpreet Singh, MC Mary Kom and Neeraj Chopra, या फिर पीवी सिंधु एंड अमित पंघाल। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है, MC Mary Kom and Manpreet Singh. अब आंसर तो आपने देख ही लिया होगा, यहाँ पे लिखा है। अब आज ये मुझसे गलती हो गई कि मैंने यहाँ पे आंसर्स लिख दिए हैं, लेकिन <coughs> सॉरी, लेकिन आगे से आपको यहाँ पे आंसर्स लिखे हुए नहीं मिलेंगे। ठीक है, तो अभी तो मैं कोशिश करूँ कि इन आंसर्स को मैं हाइड कर लूँ, लेकिन पहले तो इस क्वेश्चन पे आते हैं। इस क्वेश्चन का सही answer Mary Kom and Manpreet Singh. अच्छा आप ये बताओ, मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह में ओलंपिक में, इस वाले ओलंपिक में किसने मेडल जीता? तो मैरी कॉम ने तो जीता नहीं, इनका संबंध भी पूछ सकता है, इनका संबंध किस खेल से है। ठीक है, तो मैरी कॉम का संबंध है बॉक्सिंग से। ठीक है, और मनप्रीत सिंह का बात करें तो ये इनका संबंध है हॉकी से। ये इंडियन हॉकी टीम के कैप्टन है और इंडियन हॉकी टीम ने कौन सा मेडल जीता है इस बार? ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? When is national voters day celebrated? Fifteen January, twenty fifth January, fifteen February या फिर ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी। सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी है, पच्चीस जनवरी को, यानी कि हमारे गणतंत्रता दिवस से जस्ट एक दिन पहले राष्ट्रीय मतदाता दिवस यानी नेशनल वोटर्स डे मनाया जाता है, जिसमें कि लोगों को मोटिवेट किया जाता है वोटिंग के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, और मैं ऐसी उम्मीद कर रहा हूं आपसे कि आप हर एक क्वेश्चन को पहले अपने से अटेम्प्ट कर रहे होंगे, ताकि आप मुझे लास्ट में ये बता सकें कि आपने अपने बीस में से कितना स्कोर किया, और आप खुद ट्रैक कर सकें कि आज डे वन में आपने कितना स्कोर किया, दस नंबर, आठ नंबर, बारह नंबर, जितना भी आपने स्कोर किया। और फिर जब हम लोग एक हफ्ते के बाद अपने प्रोग्रेस देखेंगे, फिर एक महीने के बाद देखेंगे, दो महीने बाद, तीन महीने, तो खुद ही आपको प्रोग्रेस जो है समझ में आ जाएगी। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिहार के राज्यपाल कौन है? Who is the governor of Bihar? Phagu Chauhan, Nitish Kumar, Ramnath Kovind या फिर आनंदीबेन पटेल। नहीं भी पता है तो एलिमिनेशन आराम से लगाओ और आंसर तक पहुंच जाओगे। नीतीश कुमार तो सीएम है, रामनाथ कोविंद प्रेसिडेंट है, आनंदीबेन पटेल आपको पता है पहले गुजरात की सीएम थी, लेकिन ये इनका बिहार की कभी गवर्नर रही नहीं अभी। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, फागू चौहान। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बजरंग पूनिया किस खेल से संबंधित है? Bajrang Punia is related to which sports? Badminton, wrestling, table tennis या फिर एथलेटिक्स? बताइए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, रेसलिंग। ठीक है, बजरंग पूनिया ने इस बार कौन सा मेडल जीता था? इस बार इन्होंने ओलंपिक्स में ब्रॉन्ज मेडल जीता था, ये पता होना चाहिए। और एक और हमारे रेसलर हैं जिन्होंने एक और मेडल जीता था, वो था सिल्वर मेडल, और ये जीता था किसने? रवि दहिया जी ने। ठीक है, रवि दहिया ने। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, रेसलिंग। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शहर को भारत की वाइन कैपिटल के रूप में भी जाना जाता है? Which of the following city is also known as wine capital of India? Nashik, Bangalore, Kochi, Lucknow. सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है नासिक, क्योंकि जो भी इसके इंग्रेडिएंट्स होते हैं, ठीक है, वाइन के, वो नासिक में अच्छे खासे मिलते हैं, इस वजह से इसको वाइन कैपिटल ऑफ इंडिया भी बोलते हैं, नासिक। अच्छा, ये कम कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि नासिक किस नदी के किनारे सिचुएटेड है, लोकेटेड है, तो ये आपको पता होना चाहिए, गोदावरी नदी के किनारे, ठीक है। अच्छा, कमेंट में ये बताओ हैदराबाद जो है किस नदी के किनारे स्थित है? हिंट देता हूँ आपको, उस नद, उसका नदी का नाम एम से शुरू होता है। अगला क्वेश्चन है, किस फिल्म ने ऑस्कर 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म की सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता? Which film has won the best film award at Oscars 2021? Minari, the Father, Joker या फिर नोमैडलैंड? सही answer option number D, Nomadland. इसको रट लो, ऑस्कर 2021 में नोमैडलैंड ने जो है यहाँ पे अवार्ड जीता है। करंट अफेयर्स में के लिए, करंट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, रक्त का पीएच मान क्या होता है? What is the pH value of blood? तो पीएच क्या होता है? पावर ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, पावर ऑफ हाइड्रोजन। अब इससे हम क्या मापते हैं कि किसी भी एक लिक्विड की एसिडिटी लेवल कितना, मतलब एसिडिक है, बेसिक है, न्यूट्रल है, कैसा है। तो ब्लड हमारा कैसा है? ब्लड हमारा स्लाइटली, स्लाइटली एल्कलाइन है, यानी थोड़ा सा क्षारीय है, थोड़ा सा क्षारीय हो गया तो इसका मतलब क्या हो गया? सेवन पॉइंट फोर। सेवन तो न्यूट्रल वैल्यू होती है, सेवन न्यूट्रल वैल्यू होती है, सेवन से अगर हम कम जाते हैं तो वो एसिडिक वैल्यू होती है, ठीक है, यानी अम्ल होता है वो। और अगर ज़्यादा होता है सेवन से तो वो क्षार होता है, यानी कि बेस होता है, अल्कलाइन होता है। तो ऑप्शन नंबर बी होगा, जो हमारा ब्लड होता है वो स्लाइटली अल्कलाइन। क्यों मैं बोल रहा हूँ बार बार स्लाइटली अल्कलाइन? क्योंकि ज़रूरी नहीं है आपसे वो पीएच वैल्यू पूछे, वो आपसे ये भी पूछ सकता है कि slightly acidic, slightly alkaline, neutral, तो स्लाइटली अल्कलाइन होता है। अगर मैं सलाइवा की बात करूँ, सलाइवा, तो ये स्लाइटली एसिडिक साइड में होता है, सेवन से थोड़ा सा कम होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वाटर कैसा होता है? न्यूट्रल, सेवन होता है उसका पीएच। अगला क्वेश्चन है हमारा, ओमान की मुद्रा क्या है? What is the currency of Oman? Ringgit, dirham, riyal या फिर रुपी? सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी है रियाल। ओमानी रियाल, ओमानी रियाल इसकी करेंसी है, ठीक है। कमेंट में आपको इसकी कैपिटल बतानी है, इस, जिसकी कैपिटल एम से स्टार्ट होती है, ठीक है। अब आ जाते हैं ज़रा साइंस के क्वेश्चन पे। ये पहला साइंस का क्वेश्चन देखो फिजिक्स से है। और हाँ, मैं आपको बता दूं, अगर आपको साइंस एकदम कॉन्सेप्ट वाइज पढ़नी है, यहाँ पे तो मैं आपको पूरे क्वेश्चंस कराऊंगा। अगर आपको साइंस को कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ना है तो परमार एसएससी में आईसीआर एग्जाम के लिए क्लासेस चल रही हैं, तो उनको आप फॉलो कर सकते हो Parmar SSC YouTube channel पे, ठीक है। अगला है, पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने की उसकी समयावधि, the time period of taking the pendulum to the moon Decreases, increases, remain same and none of these. यानी ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि अगर आप एक पेंडुलम को चाँद पे आओ तुम्हें चाँद पे ले जाएँ, ठीक है, अगर आपने पेंडुलम से ऐसा कहा और पेंडुलम को आप ले गए चाँद में, तो इसका टाइम पीरियड कम हो जाएगा, बढ़ेगा, वही से रहेगा या फिर नन ऑफ these. तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है? T is to two pi under root L by G, यानी जो टाइम है वो ग्रेविटी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। इन सब टू पाई पाई हटा के हम ये लिख सकते हैं ना, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल यानी कि जी बढ़ेगा टी घटेगा, जी घटेगा टी बढ़ेगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का ही मतलब होता है। मून में जाने में ग्रेविटी घटती है कि बढ़ती है? घटती है। कितनी हो जाती है? जी बाई सिक्स हो जाती है, यानी कि और जी कितना है, जी का मान कितना होता है? नाइन पॉइंट एट होता है, तो नाइन पॉइंट एट का वन बाई सिक्स पार्ट हो जाएगा मून में। हमें नाइन पॉइंट एट से कुछ लेना देना नहीं, हमें इससे लेना देना है कि जी घटा, और अगर जी घटा तो टी बढ़ा, यानी कि टाइम पीरियड क्या होगा? बढ़ेगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, किस विटामिन की कमी से रिकेट्स होता है? Deficiency of which vitamin causes rickets? D C B A. बहुत आसान है, डी इसका सही आंसर है। सी से क्या होता है? अगर सी की कमी हो गई स्कर्वी, सूखा रोग बोलते हैं। बी से बेरी बेरी, ए से नाइट ब्लाइंडनेस जिसको हिंदी में रतौंधी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? यानी which acid is found in ant sting, यानी कि जब चींटी काटती है तो आपको परम आनंद की तो अनुभूति होती है, लेकिन वहाँ पे ऊपर फूल सा जाता है जो आपका जहाँ पार्ट पे वो काटती है, तो टार्टरिक एसिड होता है उसमें, सिट्रिक एसिड, लैक्टिक या फिर फॉर्मिक। आंसर है option number D, formic acid. चाहे वो आपको चींटी का डंक मारे, चींटी डंक मारे या फिर जो मधुमक्खी यानी जो बीज होती हैं वो डंक मारे, एसिड निकलेगा फॉर्मिक ही, और दोनों में सूजन तो होगी होगी। टार्टरिक एसिड किन किसमें होता है? अगर इसका एग्जाम्पल मैं दूँ, ग्रेप्स में। सिट्रिक एसिड की अगर मैं बात करूँ, जो भी सिट्रस फ्रूट्स होगा जैसे कि लेमन हो गया, उसमें भी पाया जाएगा आपका। लैक्टिक एसिड कहाँ पाया जाएगा? लैक्टिक एसिड आपका कर्ड यानी कि दही में पाया जाएगा। अगर दूध से रिलेटेड कुछ भी आ जाए, आपसे एसिड पूछ ले तो लैक्टिक मारना आंख बंद करके। अगला <clears throat> क्वेश्चन है, प्रशीतन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? On which principle does refrigerator work? ऊष्मागति का पहला, ऊष्मागतिकी का पहला नियम यानी first law of thermodynamics, second law of thermodynamics, third law of thermodynamics, all of the above. सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है, सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स से वर्क करता है ये जो आपका रेफ्रिजरेटर होता है। एक जीरोथ लॉ भी होता है थर्मोडायनामिक्स का। खैर इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं। और हाँ, अगर आप लोगों को फिजिक्स की क्लासेस चाहिए हो कोस्ट गार्ड के लिए, जीडी के लिए, जीडी में आपका फिजिक्स मैथ्स आता है, उस वाली फिजिक्स की मैं बात कर रहा हूँ जो 25 मार्क्स का आता है आपका, तो आप कमेंट में बता देना, मैं कोशिश करूँगा कि उसकी क्लासेस आपकी स्टार्ट करवा दूँ, ठीक है, पूरा कॉन्सेप्ट वाइज। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध, if the radius of wire is half then its resistance, 4 time हो जाएगा, 8 टाइम हो जाएगा, 16 टाइम हो जाएगा, फिर 20 टाइम। तो ये भी हमारा अब जैसे कि हमने वो टी इसको to pi under root L by G वाला कॉन्सेप्ट लगाया था और हमने देखा था टी जो है टाइम पीरियड इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है ग्रेविटी के, उसी प्रकार जो रेजिस्टेंस होता है, प्रतिरोध होता है, वो वायर के रेडियस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। और स्क्वायर हमने देखा था वहाँ पे अंडर रूट बाई जी था, अंडर रूट जी था, लेकिन ये स्क्वायर होता है, यानी कि आर घटेगा तो मतलब ये जो आपका रेडियस घटेगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, रेडियस बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस घटेगा।
लेकिन अब क्योंकि हमने वैल्यू निकालनी है, इस वजह से घटेगा बढ़ेगा से, से सिर्फ काम नहीं चलेगा, यहाँ पे वैल्यू भी पुट करनी पड़ेगी हमें, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर लगा हुआ है। अब इसने रेडियस को कर दिया है हाफ, ये छोटा वाला आर रेडियस को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इसने रेडियस, रेडियस को कर दिया है हाफ, यानी कि अब नई रेडियस क्या हो गई, आर बाई टू। तो ये नई रेडियस को हम आ, आ, नए रेजिस्टेंस को आर डैश से दिखाते हैं, और नई रेडियस कितनी हुई, आर बाई टू, और स्क्वायर था तो आर स्क्वायर अपॉन फोर हो जाएगा, फोर ऊपर जाएगा, यानी कि जो आपका रेजिस्टेंस हो जाएगा वो कितना टाइम्स हो जाएगा, फोर टाइम्स। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, पेरिस्कोप बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? What is use to make a periscope? Convex mirror, plane mirror, concave mirror या फिर नन ऑफ these. तो इसमें प्लेन मिरर यानी समतल दर्पण का यूज़ करते हैं एक पेरिस्कोप बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है, ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम किसमें संरक्षित होता है? In which is the first law of thermodynamics preserved? Force, sound, energy या फिर पावर। तो इसका सही आंसर, अब खुद ही सोचो, थर्मोडायनेमिक्स का फोर्स से क्या लेना देना, साउंड से क्या लेना देना, पावर से क्या लेना देना, एनर्जी से, ऊर्जा से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी एनर्जी। अगला क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण यानी कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। ठीक है, अब ध्यान से देखना, जो यहाँ पे पूछा जो ग्रेविटी है वो अक्षांश में वृद्धि के साथ बढ़ती है, यानी कि increases with increase in latitude, decreases with increase in latitude, remains the same for all latitude, या फिर नन ऑफ these. यानी कि ये है हमारी पृथ्वी, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड तो समझते हो ना आप, चलो मैं पृथ्वी थोड़ा और अच्छे से बनाता हूँ। ये हो गई हमारी पृथ्वी, ठीक है, और इसमें ये होते हैं लैटिट्यूड होते हैं, ये इक्वेटर हो गई, ये tropic of Capricorn, Antarctic circle, ये हमारे लैटिट्यूड होते हैं। तो ये बोल रहा है कि हम ऊपर अगर लैटिट्यूड में जाएंगे तो ग्रेविटी, यानी कि एक तरह से ये पूछ रहा है आपसे कि इक्वेटर से पोल की तरफ जाओगे तो ग्रेविटी बढ़ेगी कि घटेगी, बताओ। तो ये जब भी मैंने गोल सा बनाई है, ये एक्चुअली अर्थ नहीं है, अर्थ जो है हमारी पोल्स पे यहाँ पे फ्लैट है, ऐसे करके यहाँ पे फ्लैट है ऊपर नीचे, ठीक है। अब फ्लैट है तो इसका मतलब क्या हुआ, अभी मैं और ढंग से इस क्वेश्चन को समझाता हूँ आपको। अब जब ये यहाँ पे फ्लैट है तो यहाँ से रेडियस कैसे मापते हैं हम, क्यों अभी ये सब क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि ये पूछा है ग्रेविटी बढ़ेगी घटेगी, और ग्रेविटी जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है रेडियस के। तो अर्थ की रेडियस के आपसे बात हो रही ना, तो अर्थ की रेडियस कहाँ पे ज़्यादा होगी कहाँ पे कम होगी, तो अर्थ की रेडियस यहाँ पे इक्वेटर पे ज़्यादा होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एकदम बल्जिंग है। अगर आपने थोड़ा सा भी ज्योग्राफी पढ़ा होगा तो अर्थ जो है हमारी बल्ज है, यहाँ पे इक्वेटर पे बल्ज यानी कि फूली हुई है, यहाँ बाहर की तरफ निकली हुई है, और पोल्स पे ये फ्लैट है ऐसे करके। इसका मतलब क्या है कि ये जो डिस्टेंस है ये ज़्यादा होगी, यानी कि हम रेडियस सेंटर से मापते हैं तो ये जो आर है ये बड़ा होगा कंपैरिजन टू ये वाला आर, ये छोटा होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे फ्लैट है। तो अगर छोटा होगा, यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे कम होता जा रहा है रे-, रेडियस, तो जाहिर सी बात है अगर रेडियस कम हो रहा है तो ग्रेविटी बढ़ती जाएगी, यानी कि increase is with latitude, increases with increase in latitude, option number A. अगला क्वेश्चन है, भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल कितना होता है? What is the time period of a geostationary satellite? Twelve hours, twenty four hours, forty eight hours या फिर सेवेंटी टू आवर्स। सही आंसर इसका option number B, twenty four hours. ठीक है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, एक वस्तु द्वारा तय की गई दूरी वस्तु द्वारा तय करने में किए गए समय के आ, समय के वर्ग के समानुपाती होती है, तो इसका त्वरण होगा कितना? The distance covered by an object is proportional to the square of the time taken by the object, then its acceleration will be, it will decrease, it will increase, it will remain zero और it will be constant. इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, वो कांस्टेंट रहेगा। ठीक है, उसका कुछ लेना देना नहीं कि डिस्टेंस आप डबल कर रहे हो, हाफ कर रहे हो, क्योंकि वो कांस्टेंट ही रहेगा, एक्सेलरेशन इस पर डिपेंड नहीं है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, पृथ्वी के केंद्र पर किसी वस्तु का भार कितना होगा? The weight of an object at the centre of the earth will be कितना? Infinite, zero, half to surface, double to surface. सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा, शून्य यानी कि जीरो। क्यों? क्योंकि आर की वैल्यू ज़ीरो है ना वहाँ पे, डिस्टेंस हम सेंटर से कैलकुलेट करते हैं और आप सेंटर पे ही खड़े हो तो सेंटर से सेंटर की डिस्टेंस ज़ीरो है, तो इस वजह से जी की वैल्यू ज़ीरो होगी, जी की वैल्यू ज़ीरो होगी तो W equals to M G होता है, तो भैया पूरा वेट ही ज़ीरो ज़ीरो हो गया, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, संचायक बैटरियों में किस धातु का प्रयोग किया जाता है? Which metal is used in accumulator batteries? Lead, mercury, sodium या फिर प्लैटिनम। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, लेड का यूज़ करते हैं हम एक्यूमुलेटर बैटरीज में। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे बीस क्वेश्चंस खत्म होते हैं और आपका स्कोर कितना आया ट्वेंटी में से, तो पहले तो ये बताइए। और अगर आप इसी तरह के और वीडियोस चाहते हैं रेगुलर बेसिस पे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें ताकि जो वीडियोस के नोटिफिकेशन है आपको मिलते रहें टाइम टू टाइम। और फिजिक्स के रिगार्डिंग आप बता देना, अगर आपको जीडी के लिए फिजिक्स पढ़ना हो तो बता देना, मैं आ, सर से रिक्वेस्ट कर दूंगा, जो अरोरा सर आपको पहले पढ़ाते थे तो उनसे मैं रिक्वेस्ट कर दूंगा, तो वो आपके जो है कॉन्सेप्ट वाइज क्लासेस स्टार्ट कर देंगे। बाकी आप टेलीग्राम चैनल से इसके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट में आपको मिल जाएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।